How to fix find my device Android not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, यदि आपका Find My Device का जो फ्यूचर है आपके एंड्रॉयड डिवाइस पर वो जो है काम नहीं कर रहा है, तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, आज की इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखें, सॉल्यूशन को फॉलो करें, प्रॉब्लम को यहाँ पर सॉल्व जरूर कर लीजिएगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाता है, कभी-कभी हम Find My Device जो है उस, आ, उसको जो है यहाँ पर दोस्तों यूज़ करते लेकिन काम नहीं करते। ठीक है, तो आपको दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल सही तरीके से जो है Find My Device को यूज़ करना होगा अपने मोबाइल पे, तब जाके आपका Find My Device काम करेगा। ठीक है, आपको श्योर होना पड़ेगा आपका Find My Device यहाँ पर इनेबल्ड है और कुछ सॉल्यूशंस भी आपको यहाँ पर फॉलो अप करना होगा। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, सॉल्यूशंस सेटिंग्स दोनों को करें, प्रॉब्लम आपका यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ दोस्तों bell icon को भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो मोबाइल सॉफ्टवेयर है वो अपडेटेड वर्जन होना चाहिए। तो अबाउट फ़ोन पर जाइए, मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करें। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोस्तों आप स्क्रॉल डाउन करके जाइए अपने Find My Device के ऑप्शन पे। ठीक है, तो दोस्तों वो यहाँ पर आ, ठीक है, मैं यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले एक बार सर्च कर लेता हूँ। ठीक है, थोड़ा सा कन्फ्यूजन यहाँ पर हो गया, तो मुझे भी एग्जैक्टली पता नहीं है कौन से जगह पर यह सेटिंग था Find My Device। तो पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में हो सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमें सर्च करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों स्क्रॉल डाउन करके नीचे जा, जाते हैं और पासवर्ड एंड सिक्योरिटी को ओपन करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमें जो है मिल तो जाएगा, तो प्राइवेसी पर एक बार जाके चेक करते हैं। ठीक है, तो ये रहा दोस्तों Find My Device। तो यहाँ जाके दोस्तों आपको शेयर होना पड़ेगा कि आपने इस बटन को इनेबल कर रखा है या नहीं कर रखा है। पहले आप इसको इनेबल करें। इनेबल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो गूगल वगैरह का सेटिंग्स है आप उनको देख लीजिएगा। ठीक है, find my device get it on Google Play, तो आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद यह है यहाँ पर वेब का, और उसके बाद है यहाँ पर Google search find my device. ठीक है, यानी कि आपने यदि गूगल अकाउंट सेट कर रखा है, ठीक है, wait to locate your Android device, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ये फीचर दिया गया है। तो आप दोस्तों जाइए अपने जीमेल पर, ठीक है, लेकिन वो जीमेल जो है किसी दूसरे मोबाइल पे भी सेट आपने कर रखा है तो ही दोस्तों ये काम करेगा।
मान लीजिए दोस्तों आपने ये Find My Device को इनेबल कर लिया, ठीक है, आपका जीमेल जो है वो यहाँ पर ऑलरेडी सेट है, तो ऑलरेडी सेट हुए हैं जीमेल यहाँ पर। तो दोस्तों आपको क्या करना है, उसी जीमेल पर जाना है। जीमेल पर जाके आपको Find My Device का ऑप्शन मिलेगा, तो जाके उसमें क्लिक कर देना है। उसमें क्लिक करते ही यदि आपका फ़ोन स्विच ऑफ रहेगा, ठीक है, फ़ोन स्विच ऑफ रहेगा या तो फिर फ़ोन ऑन रहेगा, तो भी दोस्तों आपका फ़ोन रिंगिंग करना चालू हो जाएगा। तो बस दोस्तों आपका Find My Device work कर जाएगा, ठीक है। तो बस आपको ये फीचर यहाँ पर फॉलो कर लेना है, सेटिंग सॉल्यूशन दोनों को फॉलो कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपका Find My Device काम कर जाएगा। और दोस्तों यदि इससे आपका काम बन जाता है तो ठीक है, यदि काम नहीं बनते तो सेटिंग पर जाए, स्क्रॉल डाउन करें, ऐप्स को ओपन करें, उसके बाद manage app, manage app, install app या तो फिर ऐप मैनेजर करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जाना है, उसके बाद सर्च करना है आपका Find My Device, ठीक है। तो चलिए एक बार सर्च करते हैं, एफ आई, तो फाइंड डिवाइस का ऑप्शन यहाँ पर मिल रहा है, तो इसको मैं एक बार कैंसिल करके शो ऑल ऐप्स कर देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों एक बार और सर्च करते हैं फाइंड डिवाइस, ठीक है, तो यही है। तो कंफर्म करने के लिए मैं इसको सर्च कर रहा था, तो यहाँ पर दोस्तों ये हो गया फाइंड डिवाइस। इसको करते हैं फोर्स स्टॉप। फोर्स स्टॉप करने के बाद इसका जो कैश है उसको क्लियर करते हैं। कैश क्लियर करने के बाद परमिशन पर जाके देखते हैं, ठीक है, कोई परमिशन नहीं है यहाँ पर। और नोटिफिकेशन पर जाके देखते हैं, तो नोटिफिकेशंस यहाँ पर आपका अलाउ होना चाहिए, शो नोटिफिकेशंस। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों एक और सेटिंग है जो कि है अलाउ साउंड। तो अलाउ साउंड को आप इनेबल करना बिल्कुल भी मत भूलेगा, ठीक है। अलाउ साउंड यहाँ पर करना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद आप यहाँ पर बैक करें, बैक करने के बाद मोबाइल को रिस्टार्ट कर दें, Find My Device आपका काम कर जाएगा। तो बस यही सॉल्यूशन आपको फॉलो करना है, इसके मदद से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो यहाँ पर पसंद जरूर आया होगा। यदि इसके रिगार्डिंग पर आपको किसी भी तरह का इश्यू आ रहा है दोबारा से, किसी तो, किसी भी तरह का प्रॉब्लम है, तो आप हमें दोस्तों कॉन्टेक्ट करके बता सकते हैं, ठीक है। कैसे कॉन्टेक्ट करना है आप हमें Twitter पर कर दीजिए या तो फिर comment सेक्शन पर comment कर दीजिएगा। तो आज के लिए बस इतने, थैंक्स फॉर वॉचिंग।